केंद्रीय कृषि मंत्री अर्जुन मुंडा ने दिल्ली चलो की जिद पकड़े पंजाब के किसान संगठनों से उनके सभी मुद्दों पर पांचवें दौर की वार्ता का जो आग्रह किया, उस पर किसान नेताओं को गंभीरता दिखानी चाहिए। इसलिए और भी क्योंकि हरियाणा सीमा पर किसानों और पुलिस में टकराव की आशंका गहराती जा रही है। इसका कारण यह है कि किसान संगठन हरियाणा और फिर दिल्ली में बलपूर्वक प्रवेश करने के लिए जेसीबी एवं पोकलैन जैसी मशीनों के साथ अपने ट्रैक्टरों को बख्तरबंद सरीखी शक्ल देकर सड़कों पर डटे हुए हैं। वे ड्रोन गिराने का जतन करने के साथ ही पराली में मिर्च मिलाकर भी जला रहे हैं। आखिर ऐसे तौर तरीके अपनाने वाले यह दावा कैसे कर सकते हैं कि वे शांतिपूर्ण तरीके से आंदोलन करना चाहते हैं। किसान नेताओं ने चौथे दौर की वार्ता में केंद्रीय मंत्रियों की ओर से दिए गए उस प्रस्ताव को खारिज कर भी नकारात्मक रवैये का परिचय दिया था, जिसमें कहा गया था कि सरकारी एजेंसियां पाँच वर्ष तक किसानों से एमएसपी पर दालें, मक्का एवं कपास खरीदेंगी और उनकी खरीद की कोई सीमा नहीं होगी। यह तो एमएसपी की गारंटी ही थी।
इस प्रस्ताव पर पहले तो किसान नेताओं ने यह कहा कि वे इस पर कृषि विशेषज्ञों से बात करके सरकार को सूचित करेंगे, लेकिन फिर कुछ ही घंटों में उसे ठुकरा दिया। अच्छा हो कि दिल्ली कूच दो दिन टालकर अगली रणनीति बनाने में जुटे किसान नेता केंद्र के प्रस्ताव पर ठंडे दिमाग से विचार करें, क्योंकि यह पंजाब के किसानों के लिए विशेष तौर पर लाभदायक है। इससे न केवल गिरता भूजल स्तर सुधरेगा, बल्कि खेती की ज़मीन को बंजर होने से भी रोका जा सकेगा। वैसे तो देश के अन्य हिस्से के किसानों को भी गेहूँ, धान के बजाय अधिक मांग और कम पानी वाली फ़सलें उगाना चाहिए, लेकिन ऐसा स्टॉप।